नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Sahitya Jyoti में। मैं रश्मि मिश्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में हम लोग सुमित्रानंदन पंत जी द्वारा रचित जनगीत नामक कविता के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने इसी कविता की व्याख्या को देखा था, तो यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देख लें ताकि आपको इस कविता को समझने में आसानी हो। आइए अब हम इस पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तर को देखते हैं। तो सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो कि वही विकल्पी है। तो पहला प्रश्न देखिए, जनगीत के रचनाकार हैं। जनगीत के रचनाकार कौन है? यानी कि यह जो कविता हम पढ़ रहे हैं इसके रचनाकार कौन है? तो देखिए इसका क्या विकल्प दिया गया है। पहला विकल्प है जयशंकर प्रसाद, दूसरा विकल्प है मैथिली शरण गुप्त, तीसरा विकल्प है महादेवी वर्मा और चौथा विकल्प है हमारा सुमित्रानंदन पंत। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है घ, सुमित्रानंदन पंत। यानी कि जनगीत कविता के रचनाकार कौन है? सुमित्रानंदन पंत। ठीक है, दूसरे प्रश्न को देखते हैं, क्या है कि विष-, विषा, विषाद की निशा क्यों बीत रही है? ठीक है, तो इसके विकल्प देखिए। पहला है क, एक प्राण होने से, ख, नई सुबह होने से, ग, निशान उड़ने से और घ, गीत गान होने से। तो कवि ने इसमें बतलाया है कि जो विषाद यानी कि दुख की जो रात्रि है वो धीरे धीरे छट रही है। क्यों छट रही है? क्योंकि इस समाज में जो रहने वाले लोग हैं वो सभी एकजुट हो रहे हैं। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है क, एक प्राण होने से। विषाद की निशा यानी दुख की रात्रि क्यों बीत रही है? क्योंकि समाज में रहने वाले जो सभी लोग हैं वो अब एक प्राण हो गए हैं, यानी कि एकत्रित हो गए हैं, एकजुट हो गए हैं। ठीक है, तीसरा प्रश्न देखिए, शोषित का अर्थ है। तो का विकल्प देखिए, जो शोषण करता है, जो शोषण करता है उसे तो हम शोषक कहते हैं। दूसरा, जिसका शोषण किया गया हो, और तीसरा जो रस खींचता हो, और चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जिस व्यक्ति का शोषण किया जाता है यानी कि जिस व्यक्ति पे अत्याचार किया जाता है उसे हम लोग शोषित कहते हैं। तो इसका सही उत्तर है ख, जिसका शोषण किया गया हो उसे हम लोग शोषित कहते हैं। और आइए हम बहुविकल्पी का जो अंतिम प्रश्न है कि नवयुग में नया क्या है? तो देखिए इसका विकल्प है क, नई सरकार, ख, नए नेता, ग, नए प्रशासक और घ, नए नियम। तो नवयुग में सबसे नया क्या है? नए नियम। बिल्कुल नए तरह के नियम बनाए जाएंगे, लोगों के गुणों को महत्व दिया जाएगा, जाति पाति रंग आदि के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो इसका जो सही उत्तर है वो है घ, नए नियम। आइए अब हम इस पाठ से संबंधित जो लघुत्तरीय प्रश्न है उसे देखते हैं।
पहला प्रश्न देखिए, कवि पंत के अनुसार हम एकजुट कब होते हैं? उत्तर देखिए, विकास की राह पर आगे बढ़ने पर हम एकजुट होते हैं, यानी कि हम एकजुट होकर ही विकास की राह पर आगे बढ़ सकते हैं। दूसरा प्रश्न देखिए, भारतवासी किस नींद से जगे हैं? ठीक है, तो उत्तर देखिए, भारतवासी स्वार्थ और लोभ की नींद को त्याग कर जग गए हैं और इसीलिए क्या हो रहा है, नया सवेरा हो रहा है, लोग एकजुट हो रहे हैं और आगे उन्नति की राह पर बढ़ रहे हैं। तीसरा प्रश्न देखिए, कवि का मन क्या नहीं सहना चाहता? उत्तर, कवि का मन अब उत्पीड़न और अन्याय नहीं सहना चाहता है। किसी भी प्रकार के अन्याय को अब कवि का मन सहना नहीं चाहता। चौथे नंबर प्रश्न को देखिए, चौथा नंबर प्रश्न है कि पंत जी समाज को किस रूप में देखना चाहते हैं? उत्तर देखिए, पंत जी समाज को उत्पीड़न, अत्याचार और दुखों से मुक्त तथा संगठित रूप में देखना चाहते हैं, एकजुट देखना चाहते हैं। जिस समाज में किसी का अन्याय ना हो, किसी पर अन्याय ना हो, किसी का उत्पीड़न ना हो, लोग दुखों से मुक्त हो तथा एकजुट होकर उन्नति के पथ पर निरंतर आगे बढ़ सकें। आइए अब इस पाठ से संबंधित बोधमूलक प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न, कवि कैसी निशा के बीतने की बात कर रहा है और क्यों? उत्तर देखिए, कवि विषाद यानी कि दुख की निशा यानी कि रात्रि, तो कवि विषाद की निशा के बीतने की बात कर रहा है। जीवन में समता, स्वाधीनता और एकता की भावना का प्रसार होने के कारण एक नया सवेरा आ गया है। लोगों में मुक्ति की उत्कंठा तीव्र हो गई है, यानी लोग मुक्ति चाहते हैं, आजादी चाहते हैं। किससे? गुलामी से। तरह तरह की जो बेड़ियां हैं जिसमें समाज जकड़ी हुई है, जाति पाति, भेदभाव, छुआछूत, इस तरह की जो पुरानी रूढ़िवादी परंपरा है उससे अब लोग मुक्त होना चाहते हैं। मुक्त होने की भावना उनमें तीव्र हो गई है और लोग समस्त भेदभाव को भुलाकर विकास की राह में आगे बढ़ रहे हैं। अतः जीवन के सभी कष्ट समाप्त हो रहे हैं। ठीक है, तो ये जो हमारा प्रश्न है कि कवि कैसे निशा के बीतने की बात कर रहा है और क्यों, तो इसका सही उत्तर है कि कवि जो है विषाद की निशा बीतने की बात कर रहा है, क्योंकि लोगों के जीवन में अब स्वाधीनता और एकता की भावना आने से क्या हो गया है, लोगों के जीवन में नया सवेरा आ गया है। आइए दूसरे प्रश्न को देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, जनगीत कविता का मूल भाव अपने शब्दों में लिखिए। ठीक है, मूल भाव यानी कि केंद्रीय भाव को हमें बताना है। तो देखिए उत्तर, जनगीत सुमित्रानंदन पंत की एक प्रगतिवादी कविता है।
कवि के अनुसार समय बदल रहा है, जिसके कारण सदियों से शोषित, प्रताड़ित लोग एक कंठ से मुक्ति गीत गा रहे हैं। अब तक जो लोग आपसी भेदभाव, स्वार्थ, काम, क्रोध आदि जैसी दुर्भावनाओं के जाल में फंसकर अपना विनाश कर रहे थे, अब एक साथ मिलकर अपना, अपने समाज का और अपने देश का विकास कर रहे हैं। तो ये इस कविता का मूल भाव है, जिसमें जो कवि है वो प्रगतिवादी दृष्टिकोण को रखे हुए हैं और बता रहे हैं कि लोग जो है अब अन्याय और शोषण को खत्म करके आगे बढ़ के आपसी भेदभाव को मिटाकर उन्नति के पथ पर निरंतर आगे बढ़ना चाहते हैं। आइए ग नंबर प्रश्न को देखते हैं। ग नंबर प्रश्न है हमारा तीसरा जो प्रश्न है कि नवयुग का अब नया विधान हो, ये पंक्ति है हमारी। इस पंक्ति के आधार पर बताइए कि कवि नए युग को किस रूप में देखना चाहते हैं, यानी कि सुमित्रानंदन पंत जी नवयुग को किस तरह रूप में देखना चाहते हैं, उसके क्या नए नए नियम हो। तो देखिए उत्तर, कवि के अनुसार नव युग के अपने नए नियम होने चाहिए। वह समस्त परंपरागत यानी कि पुराने समय से चले आने वाली जो जड़ नियम है उनको तोड़कर ऐसे समाज के निर्माण की कल्पना कहते हैं। मतलब उनको ऐसे समाज के बारे में वो सोचते हैं जहाँ पर एकता हो, संगठन हो। कवि को किसी प्रकार का भी भेदभाव स्वीकार नहीं है, यानी कि उस समाज में किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो। जीवन को अपने परिश्रम और कर्म से संवारने वाले लोगों को समाज में सबसे ऊंचा पद प्रतिष्ठा प्राप्त हो। गुणों के आधार पर व्यक्ति की क्षमताओं को परखा जाए और इस तरह नए युग की कल्पना प्रगतिशील विचारों के आधार पर करता है। कवि जो है वो एक ऐसे समाज की कल्पना करते हैं जिसमें अन्याय ना हो, शोषण ना हो, भेदभाव ना हो और लोगों को उनकी क्षमताओं के आधार पर सम्मान दिया जाए, ऊंचा पद दिया जाए और बिल्कुल ही नए तरह का एक समाज हो। तो सुमित्रानंदन पंत जी की ये जो कविता है वो एक बहुत ही प्रगतिशील कविता है। एक ऐसे प्रगतिशील समाज के निर्माण की बात कही जा रही है जो आज के समय में भी हमारे भारतवर्ष के लिए एक स्वप्न ही है। लेकिन कवि ने इसमें यह भी बताया है कि हमें एकजुट होकर प्रयास करना होगा, तभी हम अपने लक्ष्य तक पहुंच पाएंगे। आइए अब इस पाठ से संबंधित जो भाषा बोध के प्रश्न है हम उसे देखते हैं। तो इसमें देखिए, निम्नलिखित शब्दों का समास विग्रह कर समास का नाम लिखिए। यानी यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, इनका हमें समास विग्रह करना है। तो देखिए सबसे पहला शब्द है अभय, ठीक है, इसका आप लिख सकते हैं अ यानी कि ना है, तो कौन सा समास है ये? नए समास है।
दूसरा है अभिन्न, या फिर बिल्कुल ऊपर वाले की तरह है अ यानी ना जिसे हम कहते हैं, और भिन्न, तो यहाँ पर आपका वही होगा नए समास। तीसरा जो हमारा शब्द है लोक कर्म, तो का क्या होगा? लोक के लिए कर्म। ठीक है, ये लिखिए, लोक के लिए कर्म। कौन सा समास है ये? आपका तत्पुरुष समास। ठीक है, तत्पुरुष समास। और इसके बाद का शब्द है जीवन शिल्पी, उसका क्या होगा? जीवन का शिल्पी, जीवन का शिल्पी। कौन सा समास है ये? आपका तत्पुरुष समास। यहाँ लिख देती हूँ तत्पुरुष समास। ध्यान रखिएगा बच्चों, मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि व्याकरण सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर केवल मैं पाठ में आए हुए जो व्याकरण है उसे केवल हल करके बता रही हूँ, परंतु अलग से व्याकरण सीखना बहुत ही आवश्यक है। आपको ये जानना बहुत आवश्यक है कि समास किसे कहते हैं, समास कितने प्रकार के होते हैं, उनका विग्रह किस प्रकार होता है, यह जानना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। यहाँ पर केवल मैं पाठ में आए हुए जो भाषा बोध है उसके आधार पर हल करवा रही हूँ। ठीक है, तो देखिए नवयुग का है नया है जो युग, नया है जो युग। कौन सा समास है यहाँ पर? कर्मधारय समास, कर्म समास। ठीक है, आइए अब हम आगे को देखते हैं। आगे क्या है कि नीचे दिए गए विशेषण और विशेष्य यानी कि संज्ञा का मिलान करें। यानी यहाँ पर कुछ विशेषण दिया गया है जैसे अभय, शुद्ध, काम, उसके बाद संगठित, नव, और इधर नीचे की तरफ आपको विशेष से दिया गया है, तो इसमें आपको मिलान करना है। तो आइए करते हैं। इसमें हम क्या कर सकते हैं, पहला अभय निशान, अभय निशान। इसी तरीके से शुद्ध स्वार्थ, काम, नींद, के बाद संगठित समाज, संगठित समाज, नव युग। तो ये यहाँ पर हो गया, ठीक है। तो इस पाठ में आए हुए लगभग सभी प्रश्नोत्तर एवं भाषा बोध करवा दिए गए हैं। आशा है कि यह आप लोगों के लिए अत्यधिक उपयोगी होगा और यदि इससे आपको फायदा हुआ हो, लाभ हुआ हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।